अलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आप सभी के लिए कुल की शर्बत की रेसिपी बना कर लेकर आई हूं फ्रेंड्स की केरला की बहुती स्पेशल ड्रिंक है और आप समर भी आ चुके हैं तो आप सबको थंडर थंडर खाने का पीने का बहुत अदमन करते तो इस तरह से आप अपने घर पर कुल की शर्बत पना कर पी सकते हैं बहुत ही रिफ्रेश्णिंग ड्रिंक है तो बनाना स्टार्ट करते हैं यह मैंने कुछ मिंट्स ले ली हैं यह मने लेमन लिया और यह हमने सब्छा सीड ली आ है दो चमज अर्दो मेंने हरी हरी मिट्च ल जाएंगी देह सकते हैं 5 मिंट इस तरह से आपकी सब्जासीट दिखेंगी तो बारी आत के हमारी मिडचो की तो अब मिडचो को भी इस तरह से बीच में से कट कर लेते हैं फ्रेंस बहुत ही अच्छा स्पाइशी सा टैंगी सा फ्लेवर आएगा हमारा तो कुल की शरपत मैं इसके अंदर कुछ इस तरह से स्लाइस कट कर रखे हैं लैमन की वह डाल देती हूं उसके बाद आप देख सकते हैं इसके बाद बारी आती है फ्रेंट्स हमारी लैमन की तो मैं इसमें एक पूरा लैमन डालूंगी दिखे इस तरह से हम अपना पूरा लैमन इसके अंदर एड़ करेंगे जो आदा बचा है फोपी मैं इसके अंदर एड़ करूंगी एक गिलास कुल की शर्बत के लिए एक लैमन ही लगेगा फ्रेंट्स इस चीज़ का ध्यान दे इसके बाद फ्रेंट्स हम सबजा सीट्स दाल देते हैं मैं दो चमच इसमें सबजा सीट्स डाल दूँगी जो हमारा शर्बत है यह बहुत ज़दा यम्मी बनेगा और बिलकुल रिफ्रेश्णिंग बनेगा और सब्जा सीट्स हमारी बॉडी के लिए बहुत जदा बैनिफिशली होते हैं यह हमारे पेट में ठंड़क करते हैं गर्मियों में बहुत जदा हैल्दी भी होता है तो आप जरूर इस तरह से अपने घर में रिफ्रेश्णिंग डिरिंक पना कर जोड़क करें का इसे पी पींसकते हैं मैं इसके अनधर कुछ मिंट लिव डाल रही हूं और मैं यह iляются कियुक आल कि इसके अनोगा ही मैं इसके नदर पानी भी आड़ कर रही हूं आप ठंड़ा पानी आड़ग कर ज्लीजिए तो देख सकते हैं हमारी धोत उर्सतनी कि शहर आप चाहें तो शेकर में भी इसे शेक कर सकते हैं शेकर नहीं है आपके पास इस तरह से शेकर नहीं है तो आप चम्मत से भी इसको शेक कर सकते हैं तो देख सकते हैं हमारे कुल की शर्बट ड्रिंक बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है कैडला की स्पेशल ड्रिंक है बहुत तो आप इस तरह से इस गर्मी में जरूर इसको ट्राइ करें सब को बेहत पसंद आने वाली है पेट में ठंडक कर देगी और गर्मियों के मज़े लीजिए यह रिफ्रेशनिंग ड्रिंक से तो देखिए हमारी कुल की शर्बत ड्रिंक बनकर बिल्कुल तेयार है और आपको हम वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले थैंक यू वाचिंग माई वीडियोज